Dr Tirath Singh Learn to Actualize में आपका स्वागत है। आज लर्न करेंगे Formal Education की डेफिनेशन, एनालिसिस करेंगे और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। Formal Education की फर्स्ट डेफिनेशन है जॉन डीवी की 97 में। डेफिनेशन को पहले पढ़ता हूं। Formal education is the process of systematic and planned instruction provided in schools and institutions under the guidance of teacher. चार एलिमेंट है मेन इसमें। मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट इसमें क्या होगा? सिस्टमेटिक, uh, क्योंकि सिस्टमेटिक एक ऐसा वर्ड है जो आपके एग्जाम में एमसीक्यू में बार बार राइट आंसर के तौर पर पड़ा होता है, लेकिन इसकी जगह पर साथ में कई बार ऑर्गेनाइज्ड या स्ट्रक्चर्ड, ये तीन शब्द most important central idea of formal education का है। सेकंड है प्लान्ड, अभी सिस्टमेटिक को पढ़ते हैं आगे चल के, प्लान्ड इंस्ट्रक्शन है। तीसरा है कि इंस्टीट्यूशन में होगी Formal Education. चौथा है कि under the guidance of expert, जिसको हम टीचर बोलते हैं। अ, सबसे पहले लर्न ये कर लें कि सिस्टमेटिक क्या है। अ, बाकी के प्लान्ड इंस्ट्रक्शन तो हम जानते हैं। प्लान्ड क्या है कि अ, जो डिसीजन केयरफुली पहले से लिए जाते हैं किसी लर्निंग ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। तो स्कूल ओपन करना गवर्नमेंट की भी प्लानिंग है, बोर्ड की भी प्लानिंग है, है ना। जो इंस्टीट्यूट हायर एजुकेशन में है, यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है, वो हायर एजुकेशन से रिलेटेड जो बॉडीज़ हैं, एजेंसीज हैं, उनके साथ उनकी रिकग्निशन है, उनकी ये प्लानिंग है। तो इंस्टीट्यूट में अगर आपने लर्न करना है तो तीन वर्ड हैं। स्कूल है फर्स्ट, स्कूल के साथ कॉलेज है, कॉलेज के साथ यूनिवर्सिटी है, तो ये हायर ऑर्डर में है। आगे चल के हायरार्किकल स्ट्रक्चर में ये भी लर्न करेंगे, लेकिन ये समझ लेना है कि सिर्फ कॉलेज, यूनिवर्सिटी या स्कूल ही नहीं है, इसके अलावा जो इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है, इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग है, इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन, कोई भी इंस्टीट्यूट जो के इस इन करैक्टरिस्टिक्स में से गुजर के जाती है उसको हम Formal Education में रखेंगे। Under the guidance of teacher इसमें बताने की कोई बात नहीं है। सिस्टमेटिक को हाँ समझ लेते हैं। सिस्टमेटिक में मैं सिस्टमेटिक की जो करता हूँ डेफिनेशन, उनको उसके लिए एक शब्द आपको देता हूँ, स्टेप्स, ऑर्डर्स, सीक्वेंस। तो सिस्टमेटिक में जो भी एक्टिविटीज़ होती है इंस्टीट्यूट में, वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी कोई भी हो, तो वो एक ऑर्डर में होगी। सबसे पहले यहाँ मैं बताने के लिए बता रहा हूँ कि ऑब्जेक्टिव्स, एम्स होंगे। एम्स ऑब्जेक्टिव के बेस पर करिकुलम होगा, करिकुलम के बेस पर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होगी। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो होगी वो हायरार्किकल लेवल के अनुसार होगी, ग्रेड के अनुसार, class one, class two, class three, class four. और जो इवेल्युएशन है नॉर्मली वो एंड में होती है, समेटिव है, लेकिन फॉर्मल जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है वो साथ साथ में भी हो सकती है। That is regular evaluation and assessment. Last में क्या होता है, क्लास कंप्लीट होने के बाद सर्टिफिकेट की अवार्ड किया जाता है। तो सिस्टमेटिक ये क्या हुआ कि पहला स्टेप फॉलो करने के बाद दूसरे की बारी आएगी, दूसरे के बाद तीसरे की बारी आएगी, तीसरे के बाद चौथे की बारी आएगी। इसको लीनियर प्रोसेस भी बोल देते हैं। और ये नहीं होगा कि पहले स्टेप के बाद आपने चौथा स्टेप और चौथे के बाद फिर आपने दूसरा स्टेप, दूसरे के बाद फिर कोई लास्ट स्टेप, ऐसे नहीं है। ये नॉन लीनियर प्रोसेस है। It means formal education non linear नहीं है, डोमिनेट लीनियर प्रोसेस करती है। उसकी एग्जांपल अगर देखनी है, जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन जो बायोलॉजी का कंसेप्ट है वो टीच करना चाहता है एक टीचर, उसके लिए वो प्लान करता है। क्या प्लान करते हैं कि लेक्चर मेथड से टीच करना है या लेबॉर्ट्री के एक्सपेरिमेंट करवाने हैं, ग्रुप डिस्कशन करवानी है, कोऑपरेटिव लर्निंग, कोई भी एक्टिविटी, ये प्लान होती है। उसके बेस पर लास्ट में इवेल्युएशन वो क्विज की प्लानिंग करता है, एग्जाम की करता है, असाइनमेंट की करता है। तो this is example of systematic, that is most important part of definition of formal education. मेरे ख्याल में जो पिछली डेफिनेशन है उसको एक बार फिर से देख लेना चाहिए। ये हो गया, हाँ स्कूल ये ओके है। नेक्स्ट है यूनेस्को की, मेरे हिसाब से ये पहली और ये डेफिनेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कैसे? क्योंकि इसमें जो करैक्टरिस्टिक बताए हैं नॉर्मली उस डेफिनेशन में नहीं होते। First, formal education refers to hierarchically structured, the most important, chronologically graded system of education officially recognised and sanctioned by government. इसको समझ लेते हैं। आ, ये इजी है क्या इसमें सैंक्शनड बाय गवर्नमेंट। गवर्नमेंट, आपने कोई स्कूल ओपन करना है इंडिया में तो आपको पहले एनओसी गवर्नमेंट से लेना पड़ता है। अगर स्टेट बोर्ड से एफिलेटेड है तो स्टेट बोर्ड से लेना पड़ता है। आपने B.ED कॉलेज खोलना है, पहले स्टेट गवर्नमेंट से परमिशन एनओसी लेनी पड़ती है। तो वो गवर्नमेंट ने देखना क्या है कि वेदर नीड है, इसकी नीड को इवेल्युएट करते हुए पूरी सिचुएशन को, सिनेरियो को देखते हुए एनओसी दी जाती है, तो सैंक्शनड बाय गवर्नमेंट। अच्छा, आ, ये तो प्राइवेट कॉलेज है ना, आ, जो एडेड कॉलेज हैं, जहाँ गवर्नमेंट कॉलेज हैं या गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, वो तो गवर्नमेंट के द्वारा पहले से नीड बेस्ड होते हैं, है ना। गर्ल्स के लिए स्पेशल स्कूल खोले जाते हैं, मिनॉरिटीज के लिए अगर खोले जाते हैं, जहाँ जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनकी नीड को देखते हुए खोले जाते हैं, तो ये it mean sanctioned by government, officially recognised कैसे है? अब पीछे भी बात करके आए हैं कि जो बोर्ड है वो एफिलेशन देता है। हम इसको पहले समझ लें, मेरे ख्याल में पहले हायरार्किकल स्ट्रक्चर समझ लेते हैं, इसको साथ में ही समझेंगे। हायरार्किकल स्ट्रक्चर क्या है कि ए, ए, एक स्टेप के बेस पर दूसरा स्टेप होगा। इसको आप स्ट्रक्चर जो पीछे समझ के आए हैं उससे एसोसिएट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ एग्जाम्पल बिल्कुल डिफरेंट है, ईजी है। आ, ये पहले सबसे आ गया किंडरगार्टन है ना, प्री स्कूलिंग छः साल से पहले की एजुकेशन। उसके बाद आ गया प्राइमरी होता है, लेकिन यहाँ एलिमेंट्री लिखा हुआ है। उसके बाद मिडिल स्कूल है, ये कॉमन एग्जाम्पल है। उसके बाद हाई स्कूल है। तो हायरार्किकल स्ट्रक्चर क्या है कि प्री स्कूल के बेस पर ही नेक्स्ट होगा लेवल, और नेक्स्ट के बेस पर जो मिडल होगा, मिडल के बेस पर हाई होगा, हाई के बाद हायर, कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी इंडिया की एग्जांपल अगर देखनी है तो ये बेस्ट एग्जांपल ये स्ट्रक्चर है। देखिए ध्यान से पढ़ना, यहाँ पर क्या लिखा है, प्रीवियस एकेडमिक, या ये मैंने कर दिया circle structure, new pedagogic and curricular structure. तो स्ट्रक्चर क्या है, उसकी डिवीजन अब चेंज हुआ है। आ, ये अब चेंज की बात यहाँ नहीं करेंगे, ये फाउंडेशनल नाम दे दिया गया है। सबसे नीचे वाली जो स्ट्रक्चर में आती है हायरार्की, वो फाउंडेशनल है, यहाँ बच्चे सबसे ज़्यादा होंगे, है ना। आ, उसके बाद प्रेपरेटरी है, आ, उसमें क्लासेस बताई गई हैं। साथ में ये आ गया मिडल, उसमें क्लासेस बताई गई हैं, सिक्स टू एट है। सेकेंडरी में जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ थी, अब क्या होगी, नाइन्थ से ट्वेल्थ हो गई है। तो ये स्ट्रक्चर में चेंज है। इसके बेस पर ये कंप्लीट करोगे तो यहाँ पर एंटर होगे। इसके बेस पर ये नेक्स्ट वाला ब्लॉक है, नेक्स्ट वाले ब्लॉक पर नेक्स्ट वाला ब्लॉक है। इसके बाद कॉलेज और यूनिवर्सिटी जो है हायरार्की में आ जाती है। तो ये हायरार्किकल स्ट्रक्चर था। पिछली डेफिनेशन में वापस चलेंगे और देखेंगे दो और बातें समझने वाली थी। क्रोनोलॉजिकली ग्रेडेड, ये क्रोनोलॉजिकल ग्रेडेड में इजी है कि एक दो, हाँ ये जैसे है यहाँ पर नया लिख रहे हैं, ये रहा एज। फॉर एग्जांपल बच्चे की एज सिक्स ईयर है, सेवन ईयर है, एट ईयर है, नाइन ईयर है, है ना, अप्रॉक्सीमेटली जनरली ये कहा जा रहा है। वैसे छः से सात का उसकी ग्रेड क्लास कौन सी होगी, फर्स्ट होगी। सात साल की सेकंड क्लास नॉर्मली नॉर्मली होगी। एट ईयर का बच्चा हो गया है थर्ड क्लास, है ना, ये फोर्थ क्लास। और जैसे जैसे वो क्लास बढ़ती है, एज बढ़ती है, वैसे वैसे कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ करिकुलम इंक्रीज होती जाती है। तो इसको एज एप्रोप्रिएशन भी आ, कहा जाता है <clears throat> कि जो करिकुलम है वो एज के अप्रोप्रिएट होगा, कॉम्प्लेक्सिटी उसकी उसके मुताबिक होगी। इसमें और क्या रह गया कि क्रोनोलॉजिकली ग्रेडेड हो गया और ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड। अब ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड ग्रेडेड क्रोनोलॉजिकली ये वाली होगी बात, अभी मेरे ख्याल में नहीं है। हाँ ये ये बात अभी जो एक्सप्लेन करके आया हूँ, move from one grade to next grade, complexity of curriculum increase, age appropriate material and skills. Next है ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड। तो ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड में जो बॉडी है जिसने एफिलिएशन देनी है उसके कुछ क्राइटेरियाज होंगे। फॉर एग्जांपल आप सीबीएसई के जब स्कूल ओपन होना है, सीबीएसई की इंस्पेक्शन होती है, वो देखते हैं कि स्कूल सेफ एरिया में है, uh, उसके पास ज़मीन कितनी है, रूम कितने हैं, लेबॉर्ट्री कितनी है, टीचर कितने हैं, ह्यूमन रिसोर्स बाकी कितने हैं। तो वो क्राइटेरिया मेट करते हैं, स्टैंडर्ड मेट करते हैं, तो भी वो इजाज़त देती है कि एफिलिएशन मिल जाती है। नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारे पास यहाँ पर, यस, चोमस्की की डेफिनेशन है, formal education is institutionalised system, बिल्कुल डिफरेंट पर्सपेक्टिव होगा, design to transmit knowledge and skill, वो वही बात होगी, इंस्ट्रक्शनल टीचिंग ये वाली बात होगी, टीचिंग की बात हो गई बाय टीचर, है ना। ऑफन, इसको ऑफन बहुत ज़्यादा ये पॉसिबल है, reflecting the interest and value of those in power, this is most important. ये एक कम्युनिस्ट जो जस्टिस के लिए, जो एक्सप्लॉयटेशन जिन कैटेगरी की होती है उनकी एक्सप्लॉयटेशन के लिए लड़ते हैं, वैसी डेफिनेशन है ये। फॉर एग्जांपल ये हरारकी है, हरारकी के टॉप में कौन से हो गए, जिनके पास पावर है। पावर वो कौन सी है, वो दो चीज़ों से पावर मिलती है, एक पॉलिटिकल पावर और दूसरी जो पैसा है, मनी है, है ना। तो यहाँ पर इनके जो इंटरेस्ट हैं, वैल्यू हैं, स्कूल में वो टीच किए जाते हैं जनरली, इनका कहना ये है। आप ध्यान से देखना कि ये हायरार्की के में जो सबसे नीचे हैं, जो निम्न वर्ग है, देखिए आप स्लम स्लम है, रूरल एरिया है, उनके बच्चे प्राइवेट अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं, ये प्राइवेट स्कूल है, इनको ये मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? हाँ, ये रहा गवर्नमेंट स्कूल, यहाँ मैंने लिख दिया, वैसे नीचे वो लिखना था। ये गवर्नमेंट स्कूल उनको मिल रहे हैं या प्राइवेट मिल रहे हैं? आप देखिए जो अध्यापक गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रहे हैं, क्या उनके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं? तो क्वालिटी है। It means क्या हो रहा है, गवर्नमेंट स्कूल जो, जो हैं वो गरीबों के लिए हैं, जो पावर नहीं है, जिनके जिनको जस्टिस नहीं मिलता, और वहाँ से पढ़कर कितने बच्चे डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं, ये डेफिनेशन कहना चाहती है। वो कहती है डेफिनेशन क्या, चॉम्स्की कहते हैं कि जो पावर में है उन्होंने करिकुलम डिज़ाइन और स्ट्रक्चर जो है ऐसे डिज़ाइन किया हुआ है कि ऑफन कि वो उनके हितों को ही, मतलब कि हाई हरारकी में से, जहाँ मिडल हरारकी में से जो लोग हैं वही डॉक्टर इंजीनियर जहाँ हाई पोस्ट के लिए आगे जाते हैं, सिस्टम ऐसे जनरेट किया गया है। तो ये हर वक्त नहीं होता, जैसे इंडिया में गर्ल्स के लिए, बैकवर्ड क्लासेस के लिए है, that is why often word use किया है, that is why मुझे ये डेफिनेशन अच्छी लगी, मैंने डिस्कस की। Formal education involve the planned and purposeful, purposeful भी पीछे बात हो चुकी है कि ऑब्जेक्टिव्स हैं तो उसके मुताबिक ही एक्टिविटीज़ होती हैं। Instructional mean teaching activity design to achieve the specific learning objective systematically organised and evaluated. तो ये बातें सभी पिछली डेफिनेशन में रिपीट हो चुकी हैं। हाँ, लास्ट स्टेप इवेल्युएशन इसमें शामिल है। इवेल्युएशन साइड बाय साइड भी होती है, टोटल स्कूल की भी होती है, करिकुलम भी है, लर्निंग की होती, लर्नर की भी होती है, टीचर की भी होती है, है ना, एक्रीडिशन टोटल स्कूल या कॉलेज यूनिवर्सिटी की भी होती है। So evaluation is a big part, वो जो फर्दर प्लानिंग के लिए, यहाँ पर फिर लिख दो कि जो इवेल्युएशन है वो फर्दर प्लान बनाने में हेल्प करता है। तो ये डेफिनेशन सी, इसमें जो मेन कैरेक्टरिस्टिक थे वो डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट इसके बाद वीडियो जो होगी उसमें Specific characteristics of formal education discuss करेंगे। जो सेंट्रल आइडिया मेरे मुताबिक systematic, organised and structured system. Thank you.